हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका learning with Gautam YouTube channel में। तो आज के इस वीडियो हम करने वाले हैं class 12th Psychology के यानी कि मनोविज्ञान के most VVI objective question answer को, जो कि आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने वाला है। तो आप लोग वीडियो को अच्छे से ध्यानपूर्वक और लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन है हमारा, ड्रॉ ए पर्सन परीक्षण का निर्माण किसने किया था? तो कैरन मोकोभर ने ड्रॉ ए पर्सन परीक्षण का निर्माण किया था, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं और अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन नव फ्रायडवादी नहीं है? कौन नहीं है? तो मैस्लो जो है ये नव फ्रायडवादी नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। युग, एडलर और फोम ये तीनों कौन है? तो ये नव फ्रायडवादी है, लेकिन मैस्लो जो है नव फ्रायडवादी नहीं है। अगला क्वेश्चन करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन वास्तविकता का नियम से निर्देशित होता है? तो अह जो होता है ये वास्तविकता के नियम से निर्देशित होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फ्रायड के अनुसार ऑडिपस की अवधि में चालक के प्रतियोगिता करता है, किसके साथ करता है? तो पिता के साथ करता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्वेश्चन को समझिए, क्वेश्चन है हमारा कि फ्रायड के अनुसार, किसके अनुसार बताना है? तो फ्रायड के अनुसार बताना है कि ऑडिपस की अवधि में चालक प्रतियोगिता करता है तो पिता के साथ प्रतियोगिता करता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सेल्डन के व्यक्तित्व प्रकार के अंतर्गत समझा जाता है? कौन जो है सेल्डन के व्यक्तित्व प्रकार के अंतर्गत समझा जाता है? तो चार ऑप्शन में से आपको बताना है, तो गोलाकार, गोलाकार जो होगा ये सेल्डन के व्यक्तित्व प्रकार के अंतर्गत समझा जाता है। कौन? तो गोलाकार, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने आत्म सिद्धांत की अवधारणा को प्रस्तुत किया है? किसने आत्म सिद्धांत की जो अवधारणा है उसको प्रस्तुत किया है? तो मास्लो ने। मास्लो ने आत्म सिद्धांत की अवधारणा को प्रस्तुत किया है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अच्छे से याद ही रखिएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सामूहिक अवचेतन के विषय को कहा जाता है। तो सामूहिक अवचेतन के विषय को उद्देश्य मानस कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। सामूहिक अवचेतन का जो विषय होता है उसे उद्देश्य मानस कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, रोकी परीक्षण है। तो रोकी परीक्षण जो है ये किस तरह का परीक्षण है? तो ये प्रक्षेपी परीक्षण है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। रोकी परीक्षण जो है ये प्रक्षेपी परीक्षण है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और देखिए अभी तक आप लोग इस पीडीएफ को नहीं लिए तो आप लोग इस पीडीएफ को ले सकते हैं। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे जो इस पीडीएफ को ले चुके हैं, जो लोग ले लिए वो लोग टाइम वेस्ट नहीं कीजिएगा, वीडियो को थोड़ा स्किप करके थोड़ा आगे से देख लीजिएगा। और जो लोग नहीं लिए उनको किस तरह से लेना है इस पीडीएफ को वो बता देते हैं। आपका जो भी आर्ट्स में सब्जेक्ट होगा उसका पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगा। इसी दस में से कोई आपका पांच सब्जेक्ट होगा, पांच सब्जेक्ट में आपका कुछ भी हो सकता है, चाहे आपका हिंदी हो, हिस्ट्री हो, पॉलिटिकल साइंस हो, इंग्लिश हो, ज्योग्राफी हो, म्यूजिक हो, होम साइंस हो, साइकोलॉजी हो, सोशोलॉजी हो या इकोनॉमिक्स हो, इसी दस में से कोई आपका पांच सब्जेक्ट होगा। इस पांचों सब्जेक्ट का पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगा। और इस पीडीएफ में जैसे हम एग्जाम्पल के तौर पर बता देते हैं, आपको आप वीडियो देख रहे हैं तो आप लोग का सब्जेक्ट जो होगा साइकोलॉजी तो होगा ही, तो साइकोलॉजी का एग्जांपल के तौर पर बता देते हैं कि साइकोलॉजी का अगर पीडीएफ लीजिएगा तो उसमें आपको क्या क्या मिलेगा। जैसे साइकोलॉजी में चैप्टर कितने हैं तो ग्यारह चैप्टर है, तो ग्यारह चैप्टर के चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा जो कि टोटल पाँच सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा। और साथ ही साथ साइकोलॉजी का आप लोगों को लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न मिलेगा जो कि पचहत्तर रहेगा, और ये भी आपको चैप्टर वाइज मिलेगा, यानी कि हर एक चैप्टर का पहला चैप्टर से लेकर के लास्ट के चैप्टर तक, लास्ट का जो ग्यारहवां चैप्टर वहां तक चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव आपको मिलेगा। और एक सब्जेक्ट का नहीं मिलेगा आप लोगों को, पांचों सब्जेक्ट का मिलेगा। जो भी आपका सब्जेक्ट हो, बहुत सारे बच्चे का हिंदी तो सब्जेक्ट रहता ही है, तो अगर आप हिंदी का लीजिएगा तो हिंदी में आपको छह सौ पचास ऑब्जेक्टिव मिलेगा। लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय और सौ परसेंट व्याख्या वाला जो क्वेश्चन होता है वो आपको सौ मिलेगा। और इसके साथ यहाँ पर लिखे नहीं है लेकिन आपको देंगे, इसके साथ साथ आप लोगों को लेखक परिचय वाला जो होता है पीडीएफ वो मिलेगा। और इसके साथ मिलेगा आपको दो हज़ार नौ से लेकर के दो हज़ार तेईस तक के जो भी क्वेश्चन पूछे गए क्वेश्चन बैंक के क्वेश्चन वो आपको मिलेगा। यानी कि इतना सब कुछ मिलेगा। लेकिन आप लोगों के मन में होगा कि इतना सब कुछ हम ले तो लेंगे लेकिन इसको पढ़ेंगे क्या, क्या बहुत सारे बहुत ही आपके पास टाइम कम बचा हुआ है, तो कम टाइम आप लोग इसका कर सकते हैं प्रिपरेशन यानी कि तैयारी तो कर या नहीं, वो आपको बता देते हैं। जैसे आपके एग्जाम्पल के तौर पर लेते हैं कि साइकोलॉजी में चैप्टर कितने हैं, तो साइकोलॉजी में टोटल ग्यारह चैप्टर है। इस ग्यारह चैप्टर को आप लोग ना छः से सात घंटा में तैयार कर सकते हैं, यानी कि आप पूरा साइकोलॉजी का जो सिलेबस है अच्छे तरीके से, बहुत ही बढ़िया तरीके से छः से सात घंटे में, अगर ज़्यादा भी हो जाए, अगर आप लोग धीरे भी अगर पढ़ते होंगे फिर भी आठ घंटा तो बहुत ही हो गया, मैक्सिमम आठ घंटे में आप लोग साइकोलॉजी का जो प्रिपरेशन है बहुत ही बढ़िया तरीके से कर सकते हैं। अब किस तरह से करना है वो हम आपको बताते हैं। साइकोलॉजी में क्वेश्चन कितना हम आपको देंगे तो पाँच सौ क्वेश्चन देंगे। इस पाँच सौ क्वेश्चन को अगर आप लोग कर लेते हैं ना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को, तो आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम में जो भी प्रश्न आएंगे ना वो यहीं से आएंगे, एक भी प्रश्न इसके अलावा नहीं देखने को मिलेगा। क्यों नहीं देखने को मिलेगा? क्योंकि इसमें हर एक चैप्टर के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी क्वेश्चन इसमें ऐड कर दिए। आपके बोर्ड एग्जाम में नाइन्टी नाइन परसेंट जो क्वेश्चन आएगा वो इसी पीडीएफ से रहेगा। इसमें हर एक चैप्टर का जो भी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वो सब ऐड कर दिए। अब आपके बता देते हैं कि इसको तैयार कैसे करना है बहुत ही कम समय में। अगर आपके पास सात आठ घंटा भी तैयारी के लिए समय बचा हुआ है ना तो आप लोग उस तब भी कर सकते हैं। किस तरह से करते हैं तो वो बताते हैं। आप लोग हर एक चैप्टर को जो है चालीस से पैंतालीस मिनट में ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव के साथ कर सकते हैं। आप कहिएगा कि एक चैप्टर को हम लोग चालीस से पैंतालीस मिनट या आप एक घंटा में भी कैसे हम तैयारी करेंगे, आपके मन में ये होगा। तो इस तरह से कर सकते हैं कि एक सब्जेक्ट में हम क्वेश्चन कितना देंगे आपको, एक सब्जेक्ट में ज़्यादा ज़्यादा तीस चालीस क्वेश्चन है। अब तीस चालीस क्वेश्चन को अगर हर एक क्वेश्चन को आप लोग एक मिनट में भी पढ़ते हैं, समझते हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ पढ़ लेना है। जैसे आप लोग पढ़िएगा तो ऑब्जेक्टिव में क्या होता है, सब्जेक्टिव में तो ये भी रहता है कि कुछ पढ़ लेते हैं तो भूल जाते हैं, याद नहीं रहता है। लेकिन ऑब्जेक्टिव में जैसे ही अगर आप लोग एक बी सी ऐसे करके तीन चार ऑप्शन जो रहता है वो चार ऑप्शन को पढ़ लीजिएगा ना तो आपको थोड़ा सा याद हो जाएगा। भले आप अभी भूल जाए लेकिन एग्जाम में आपको याद आ जाएगा कि चार ऑप्शन पढ़े तो इसका तो ये ऑप्शन होगा, ये तो होगा नहीं, ये तो होगा नहीं, इसका तो ये ऑप्शन होगा। अगर आप लोग ऑब्जेक्टिव को एक बार भी कभी पढ़ लेते हैं तो आप कभी भूलिएगा ही नहीं। क्यों नहीं भूलिएगा? क्योंकि उसमें चार ऑप्शन दिया रहता है, वो आपको दिमाग में छप जाता है एक बार सिर्फ अस्थिर से आप पढ़ लेते हैं तो। तो जैसे आप एग्जाम में जाएगा तो आपको याद आ जाएगा इसका तो ये आंसर होगा, ये तो हम पढ़े हुए हैं, इस तरह से आपको याद आ जाएगा, समझ गए ना। तो आप लोग अगर आधा घंटा या पैंतालीस मिनट में एक चैप्टर को कंप्लीट करते हैं तो सात से आठ घंटा में आप लोग पूरा साइकोलॉजी को कंप्लीट कर सकते हैं। और इसी तरह से आप लोग हर एक सब्जेक्ट को कंप्लीट कर सकते हैं। या ऐसा नहीं है कि आप लोग सात से आठ घंटा एक बार ही पढ़ लीजिए, एक अगर आपके पास टाइम बचा हुआ है तो आठ दिन में एक एक घंटा पढ़िए, या फिर दो दिन में चार चार घंटा पढ़ लीजिए, एक ही दिन में सात आठ घंटा पढ़ लीजिए। लेकिन अगर सात से आठ घंटा आप लोग साइकोलॉजी को देते हैं टाइम तो आपका जो भी क्वेश्चन आएगा ना वो इसी पीडीएफ से देखने को मिलेगा और आपका हर एक क्वेश्चन आपसे बन जाएगा, चाहे वो सब्जेक्टिव का क्वेश्चन हो चाहे वो ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन हो। और एक सब्जेक्ट का तो आपको पीडीएफ मिलेगा नहीं, आपका जो भी पांच सब्जेक्ट होगा ना उस पाँचों छः सब्जेक्ट को आप लोग जो भी किसी किसी का एक एक्स्ट्रा भी रहता है, पाँच या छः सब्जेक्ट रहता है, इस पाँच छः सब्जेक्ट को आप लोग बहुत ही कम समय और बहुत ही बढ़िया तरीके से तैयार कर सकते हैं। जो लोग अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े उनके लिए तो पीडीएफ रामबाण है, यानी कि वो इस पीडीएफ को लेकर के बहुत ही बढ़िया नंबर ला सकते हैं। और जो लोग पहले से अच्छे तरीके से पढ़ चुके हैं, सिलेबस को कंप्लीट कर चुके हैं, तो वो लोग अपना रिवीजन करने के लिए इस पीडीएफ को ले सकते हैं, देख सकते हैं कि उससे क्वेश्चन बनता है कि नहीं। क्योंकि क्या होता है कि आप लोग पढ़ तो लेते हैं लेकिन प्रैक्टिस करते नहीं है कि क्वेश्चन किस तरह का है वो बना के देखते नहीं है। तो इससे क्या होता है, आप एग्जाम में जाते हो तो एकाएक क्वेश्चन जो देखते हैं तो आपसे बन ही नहीं पाता है, समझ में नहीं आता इसका ये होगा या ये होगा। तो इसका बस एक ही सोल्यूशन है कि आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। जो लोग सब कुछ पढ़ लिए उनके लिए बोल रहे हैं, तो आप लोग प्रैक्टिस के लिए इसको क्वेश्चन को ले सकते हैं, पढ़ के देख सकते हैं, बना के देख सकते हैं कि आपसे क्वेश्चन बनता है कि नहीं, अपने आप को एनालाइज कर सकते हैं, खुद से देख सकते हैं आपसे बनता है कि क्वेश्चन की नहीं, क्योंकि इसमें उसी लेवल के क्वेश्चन ऐड किए गए जो कि आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग इस पीडीएफ को ले सकते हैं। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे जो इस पीडीएफ को ले चुके हैं। अब लेना किस तरह से तो वो बता देते हैं। इस पीडीएफ का जो प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपया रखें। और पच्चीस रुपया अभी बता देते हैं, पच्चीस रुपया एक सब्जेक्ट का नहीं है, जो भी आपका पांच सब्जेक्ट होगा ना उस या छः सब्जेक्ट किसी किसी का एक एक्स्ट्रा भी रहता है, तो उस पांचों सब्जेक्ट का जो प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपया ही रखें। पच्चीस रुपया यानी कि इतना कम क्यों रखें, ताकि हर एक बच्चा, जो भी बच्चा मेरा वीडियो देख रहा है, सभी बच्चा इस पीडीएफ को ले सकेगा और अपने आने वाले बोर्ड एग्जाम की तैयारी बहुत ही कम समय में, बहुत ही कम समय में अच्छे तरीके से तैयारी कर सकेगा और अपने आने वाले बोर्ड एग्जाम में बहुत ही बढ़िया नंबर ला सकेगा। समझ गए ना? इसीलिए इस पीडीएफ का प्राइस जो है सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपया रखें, ताकि हर एक बच्चा इस पीडीएफ को अफोर्ड कर सके, ले सके। अब लेना किस तरह से है तो वो देख लीजिए, ये नंबर दिया हुआ है seven nine zero three eight two zero eight nine. इस नंबर पर आप लोग फोन पे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी कर सकते हैं। जैसे ये नंबर आप लोग फोन पे, गूगल पे या पेटीएम में डालिएगा, नाम आ जाएगा गौतम कुमार। उसमें आपको क्या करना है, पच्चीस रुपया डाल देना और इसका स्क्रीनशॉट लेकर के आप लोगों को इसी नंबर के व्हाट्सएप पे भेज देना। आपका जो भी सब्जेक्ट होगा वो बता दीजिएगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आर्ट्स लिख दीजिएगा, आपका जो भी पांच सब्जेक्ट होगा वो पांचों सब्जेक्ट का नाम बता दीजिएगा, आप लोगों को जो पीडीएफ है वो मिल जाएगा, ठीक है। और पच्चीस रुपया रखें ताकि हर एक बच्चा ना इस पीडीएफ को ले सके और अपने आने वाले बोर्ड एग्जाम की तैयारी बहुत ही बढ़िया तरीके से और बहुत ही कम समय में कर चुके। समझ गए ना, आपके पास बहुत ही कम टाइम बचा हुआ है, तो आप लोग इस पीडीएफ को लेकर के बहुत ही बढ़िया नंबर ला सकते हैं अपने आने वाले बोर्ड एग्जाम में। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन था हमारा, नलिका वाहिनी ग्रंथि का नाम है। नलिका वाहिनी जो ग्रंथि होती है उसका नाम क्या होता है, तो उसका नाम होता है एड्रिनल ग्रंथि। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, एड्रिनल ग्रंथि नालिका वाहिनी ग्रंथि का नाम होता है। ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा कि निम्नलिखित में से कौन अश्व का एक प्रकार नहीं है। अश्व का कौन एक प्रकार नहीं है, चार ऑप्शन में से, तो पहचान अश्व जो है अश्व का एक प्रकार नहीं है। व्यक्तिगत अश्व, सामाजिक अश्व और संबंधात्मक अश्व, ये तीनों जो है अश्व का एक प्रकार है, लेकिन पहचान अश्व जो है ये अश्व का एक प्रकार नहीं है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, कथानक आत्मबोध परीक्षण के निर्माता कौन है। कथानक आत्मबोध परीक्षण जो है उसके निर्माता कौन है, चार ऑप्शन में सबको बताना है। तो Murray A Morgan, Murray A Morgan जो है कथानक आत्मबोध परीक्षण के निर्माता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि व्यक्तित्व के शीलगुण उपागम के अग्रणी मनोवैज्ञानिक किसे कहा गया, ये किसे कहा गया, चार ऑप्शन में सबको बताइए है। तो बस तो ऑलपोर्ट को, ऑलपोर्ट को कहा गया व्यक्तित्व के शीलगुण उपागम के अग्रणी मनोवैज्ञानिक। याद रखिएगा व्यक्तित्व के शीलगुण के उपागम के अग्रणी मनोवैज्ञानिक जो है वो किसे कहा गया, तो ऑलपोर्ट को कहा गया। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन व्यक्तित्व की विशेषता है, चार ऑप्शन में सबको बताना है कि कौन जो है व्यक्तित्व विशेषता है। तो देखिए इसमें से संवेग तो नहीं है, सृजनात्मकता भी नहीं है, अभिप्रेरणा भी नहीं है, लेकिन बुद्धि है क्या होता है, तो ये व्यक्तित्व विशेषता होता है। किसी व्यक्ति का जो विशेषता होता है उसके बुद्धि से ही होता है, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बुद्धि से। अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन आत्मनियंत्रण की तकनीक नहीं है। चार ऑप्शन से आपको बताना है कि आत्मनियंत्रण की तकनीक कौन नहीं है। तो व्यवहार प्रेक्षण, व्यवहार प्रेक्षण जो है ये आत्मनियंत्रण की तकनीक नहीं है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सेल्डन के व्यक्तित्व प्रकार के अंतर्गत समझा जाता है। तो सेल्डन के व्यक्तित्व प्रकार के अंतर्गत किसे समझा जाता है? तो गोलाकार को समझा जाता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है किसने आत्म सिद्धांत ही कहा जाता है। क्वेश्चन हमारा किसने आत्म सिद्धांत कहा जाता है, किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन में आपको बताना है। तो मास्लो को कहा जाता है आत्मसिद्ध, ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा निम्नलिखित में से कौन अश्व का संज्ञानात्मक पहलू है। अश्व का संज्ञानात्मक पहलू कौन है? तो आत्मसंप्रत्यय, आप आत्मसंप्रत्यय जो है ये संज्ञानात्मक पहलू है अश्व का, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सामूहिक अवचेतन के संप्रत्यय का प्रतिपादन किसने किया था? किसने किया था? तो युग ने सामूहिक अवचेतन के संप्रत्यय का प्रतिपादन किया था, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा युग ने। अगला क्वेश्चन है कथानक आत्मबोध परीक्षण में सादा कार्ड की संख्या कितनी होती है? कितनी होती है? तो एक ही होती है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सॉरी बी हो जाएगा, एक ही होती है। अगला क्वेश्चन है हमारा व्यक्तित्व सिद्धांत के विशेष उपागम का अग्रणी है कौन? इसके अग्रणी है? चार ऑप्शन में से आपको बताना है। तो ऑलपोर्ट ही इसके अग्रणी है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। व्यक्तित्व सिद्धांत के विशेषक उपागम के अग्रणी ऑलपोर्ट है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसने आदर्श सकारात्मक आदर का संप्रत्यय किया है? किसने आदर्श सकारात्मक सकारात्मक आदर का संप्रत्यय किया? चार ऑप्शन दिया हुआ और इसमें सबको बताना है किसने किया, तो रोजर्स ने किया। रोजर्स ने आदर्श सकारात्मक आदर का संप्रत्यय किया है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेल्डन के व्यक्तित्व प्रकार में नहीं है। चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि सेल्डन के व्यक्तित्व प्रकार में कौन नहीं है। तो पहले तो ये समझ रहे थे कौन कौन है, तो गोलाकार है, आयतकार भी है और लंबाकार भी है, लेकिन कृष्णकाय जो है वो नहीं है सेल्डन के व्यक्तित्व प्रकार में, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है प्रतिबल के विपरीत अवस्था को कहते हैं। तो प्रतिबल के विपरीत अवस्था को हम लोग क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं शिथिलीकरण, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। प्रतिबल के विपरीत अवस्था को हम लोग शिथिलीकरण कहते हैं। अगला क्वेश्चन है किसने कुंठा आक्रमण सिद्धांत का प्रतिपादन किया है? किसने कुंठा आक्रमण सिद्धांत का प्रतिपादन किया है? तो मिलर तथा डोलार्ड ने कुंठा आक्रमण सिद्धांत का प्रतिपादन किया है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सामान्य अनुकूलन संलक्षण के संप्रदाय का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? ये किसके द्वारा किया गया? तो ये किया गया हंस और शैल्य के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। सामान्य अनुकूलन संलक्षण का जो संप्रदाय का प्रतिपादन किया गया वो हंस और शैल्य के द्वारा किया गया, हंस शैल्य के द्वारा किया गया, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है वे दबाव जिन्हें हम अपने मन में उत्पन्न करते हैं उन्हें कहा जाता है, तो उन्हें क्या कहा जाता है? तो उन्हें मनोवैज्ञानिक दबाव कहा जाता है। ऐसे दबाव जो कि हम अपने मन में उत्पन्न कर लेते हैं उन्हें कहा जाता है मनोवैज्ञानिक दबाव, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रमबद्ध अस्वेदीकरण का प्रतिपादन किसने किया था? तो क्रमबद्ध अस्वेदीकरण का जो प्रतिपादन है वो किया था साल्टर तथा वोल्पे ने। साल्टर तथा वोल्पे ने क्रमबद्ध अस्वेदीकरण का प्रतिपादन किया था। अगला क्वेश्चन है जब व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं की तुष्टि के लिए बाहरी कारकों के साथ उचित समन्वय स्थापित करता है तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है समायोजन, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। जब भी कोई व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं की तुष्टि के लिए बाहरी कारकों के साथ उचित समन्वय स्थापित करता है तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है समायोजन, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा उनतीस नंबर है क्वेश्चन कि विचारों, प्रेरणा, प्रेरणाओं, आवश्यकताओं एवं उद्देश्यों के परस्पर विरोध के फलस्वरूप पैदा हुई तनाव का प्रकार जो होता है वो क्या कहलाता है? तो वो द्वंद्व कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। विचारों, प्रेरणाओं, आवश्यकताओं एवं उद्देश्यों के परस्पर विरोध के फलस्वरूप जो पैदा हुई तनाव होते हैं उसे हम लोग द्वंद्व कहते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कि तनाव के धनात्मक पहलू है, तो तनाव के धनात्मक पहलू कौन से हैं? चार ऑप्शन में सबको बताएं तो यूस्ट्रेस, यूस्ट्रेस जो है ये तनाव का धनात्मक पहलू है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यूस्ट्रेस। अगला क्वेश्चन है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, अंग्रेजी के शब्द स्ट्रेस की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? स्ट्रेस शब्द तो आप लोग कई बार सुन ही चुके होंगे, तो अंग्रेजी का जो ये शब्द है स्ट्रेस, इसकी उत्पत्ति हुई है लैटिन भाषा से। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अंग्रेजी का जो शब्द है स्ट्रेस, इसकी उत्पत्ति जो है लैटिन भाषा से हुई है। अगला क्वेश्चन है कि तनाव का ऋणात्मक पहलू है, तो चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि तनाव का ऋणात्मक पहलू कौन है? तो डिस्ट्रेस, डिस्ट्रेस जो है ये तनाव का ऋणात्मक पहलू है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि तनाव प्रबंधन के लिए निम्नलिखित योजनाओं में से कौन अधिक प्रभावी है? कौन अधिक प्रभावी है? तो संज्ञान में परिवर्तन, संज्ञान में परिवर्तन जो है ये तनाव प्रबंधन के लिए सबसे अधिक प्रभावी है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हंसशैली के अनुसार तनाव है, तो हंसशैली के अनुसार तनाव जो है क्या है? तो एक विशिष्ट अनुक्रिया है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। हंसशैली के अनुसार ये तनाव जो है एक विशिष्ट अनुक्रिया है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संवेगात्मक समायोजन का आशय है, तो संवेगात्मक समायोजन का आशय यानी कि इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है परिस्थिति के अनुसार अपने संवेग को व्यक्त करना। संवेगात्मक समायोजन का आशय होता है यानी कि इसका मतलब होता है परिस्थिति के अनुसार अपने संवेग को व्यक्त करना। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इसी के साथ वीडियो पे कंप्लीट करते हैं। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। और पीडीएफ के बारे में आप लोगों को ऑलरेडी ऊपर बता ही दिए कि आप लोग भी चाहें तो इस पीडीएफ को ले सकते हैं। और डिटेल में बता दें कि जो भी पांच सब्जेक्ट होगा ना, उस पांचों सब्जेक्ट का पीडीएफ आप लोग ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव ले सकते हैं। और पीडीएफ का जो प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपया। नंबर बता दिए seven nine zero three eight two zero eight nine one. इस नंबर पर आप लोग फोनपे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी करके इस पीडीएफ को ले सकते हैं और अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी बहुत ही कम समय में और बहुत ही बढ़िया तरीके से कर सकते हैं। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ।